हमें इस एक्सप्रेशन का हमें Limit निकालना है, तो सबसे पहले हम ये डायरेक्ट Limit पुट करके देख लेते हैं कि आखिर इसका हम डायरेक्ट Limit निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि जब हम डायरेक्ट Limit पुट करते हैं तो इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी या ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बनती है, यानी कि कुछ indeterminate form बन जाती है। और जब इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी या ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बनती है तो हम उसमें lhopital rule लगाते हैं, या किसी भी तरह की indeterminate form को किस तरह से इवेल्युएट करते हैं ये आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। तो अगर हम इसमें रखते हैं तो ये होगा one raise to the power infinity into infinity type. तो यहाँ पर ये एक indeterminate form आ रहा है और यहाँ पर indeterminate form जो है वो प्रोडक्ट में है। तो अगर हम इसको इस तरह से कर लें कि यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट है ये प्लस या माइनस में कन्वर्ट हो जाए, तो आप जानते हैं ऐसा करने के लिए मुझे यहाँ पर लॉग लेना पड़ेगा, क्योंकि लॉग क्या करता है, लॉग एक तरह से स्प्लिट और मर्ज कर देता है। लॉग फंक्शन को हम स्प्लिट और मर्ज करने के काम में लाते हैं। जैसे लिख सकता हूँ मैं लॉग एम एन, यहाँ पर क्या हो जाएगा log m plus log n. ऐसे ही आप यहाँ पर अगर log m plus log n है तो वो यहाँ पर इसको मर्ज कर देते हैं। तो मर्ज और स्प्लिट करने में काम आता है लॉग फंक्शन। तो यहाँ पर क्योंकि जो इन्फिनिटी है, ये वाली इन्फिनिटी, अगर इसको मैं इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी में कन्वर्ट करना है, ज़ीरो बाय ज़ीरो में कन्वर्ट करना है, तो सबसे पहले इस इन्फिनिटी को मुझे सामने लाना होगा, यानी कि यहाँ पर लाना होगा, और यहाँ पर लाने के लिए लॉग फंक्शन ही हेल्प हेल्प हेल्पफुल है। तो मैं मान लेता हूँ कि इसकी जो Limit है वो L है, L या आप Y कुछ भी मान सकते हैं। L equal to limit to n tends to infinity one plus two upon n raise to the power n square into e raise to the power minus two n. इसको मैं दोनों साइड लॉग फंक्शन ले लूँगा। लॉग फंक्शन लेने से मुझको यहाँ पर क्या मिलेगा, ये लेफ्ट हैंड साइड में लॉग L मिलेगा और राइट हैंड साइड में log of limit equal to limit of log, ये प्रॉपर्टी हम यहाँ पर यूज करेंगे। ये हो जाएगा n square log of one plus two upon n, और ये क्योंकि प्रोडक्ट में है तो इसको भी मैं लिख सकता हूँ माइनस टू एन लॉग ई, तो लॉग ई का वैल्यू यहाँ से वन हो जाएगा, तो ये यहाँ पर माइनस टू एन बचेगा। तो फाइनली यहाँ पर मुझे मिलता है limit n tends to infinity, और ये हो जाता है n square log of one plus two upon n, और यहाँ से ये मिलता है टू एन। अब लॉग वन प्लस एक्स का एक्सपेंशन हम लोग जानते हैं। लॉग वन प्लस एक्स का एक्सपेंशन क्या होता है, वो होता है आपका, यहाँ पर मैं log log one plus x का एक्सपेंशन यूज करूंगा, I think वो होता है x minus x square upon two plus x cube upon three और इस तरह से आगे चलते रहते हैं। तो मैं इसमें log x का एक्सपेंशन अब यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर मेरी लेफ्ट हैंड साइड थी log L और राइट हैंड साइड में क्या चल रहा है, limit n tends to infinity n square ऐसे ही, और यहाँ पर मैं एक्सपेंशन यूज़ कर रहा हूँ तो ये हो जाएगा two upon n minus four upon n square into one upon two और थर्ड टर्म हो जाएगी मेरी eight upon n cube into one upon three और ये इसी तरह चलता रहेगा और बाद में आपके माइनस टू एन भी है। तो अब मुझे फाइनली क्या मिलेगा, log L equal to limit n tends to infinity, ये अब मैं इसको एन स्क्वायर को मैं अंदर मल्टीप्लाई करा दूंगा, यानी कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का यूज़ करूंगा। तो यहाँ पर फर्स्ट टर्म मुझको मिलेगी minus two sorry plus two n और ये मिलेगा मुझे फोर अपॉन टू, यहाँ पर मिलेगा eight upon n into one upon three और इस तरह से ये चलता रहेगा। माइनस टू एन भी है, इस माइनस टू एन से ये plus two n cancel out हो जाएगा, तो फाइनली मुझको मिलेगा ये माइनस फोर अपॉन टू यानी कि माइनस टू, और ऑल जो टर्म्स होंगी वो कंटेनिंग वन अपॉन एन है, यानी कि other terms, all other terms, all other terms containing one upon n, ठीक है। तो यहाँ पर मुझको मिलता है लेफ्ट हैंड साइड में log L equal to limit n tends to infinity और ये एक्सप्रेशन है। तो जैसे ही मैं इसमें Limit पुट करूंगा ये वन अपॉन एन वाली जो टर्म्स हैं ये जीरो को चला जाएगा, तो फाइनली मुझे मिलेगा log L equal to minus two. इस हिसाब से मुझको मिलता है L equal to e raise to the power minus two. तो इस एक्सप्रेशन की जो Limit है e raise to the power minus two, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट होगा।